News चैनलों और उसके एंकरों को सुप्रीम कोर्ट ने क्यों लगाई फटकार? क्या मुल्क में बढ़ती नफरत के लिए अदालत ने news एंकरों को ठहराया जिम्मेदार? मीडिया हाउस को कौन कर रहा है कंट्रोल, किसको फायदा पहुंचाते हैं ये गोदी मीडिया के news एंकर्स? अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं खलील फरहाद। आज हमें अपने मुल्क भारत में जिस पर सबसे ज़्यादा भरोसा है वो है अदालत। हिंदुस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने जो हालिया दिनों में नफ़रत के सौदागरों पर ज़बरदस्त लगाम लगाई है, उन्हें जो फटकार लगाई है उसकी मिसाल नहीं मिलती। हालांकि ये पहली मर्तबा नहीं है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं चंद ऐसे मीडिया हाउस के एंकर्स की जिन्हें सोशल मीडिया पर गोदी मीडिया के नाम से जाना जाता है। ये वही news चैनल्स हैं जिनके एंकर्स डिबेट के नाम पर एक तरफा घिनौना ड्रामा करते हैं और चीख चीख कर अदालत का काम खुद ही अंजाम देते हैं, यानी ये फैसला सुना देते हैं कि कौन सही है कौन गलत। बहरहाल आगे इस पर तफसीली बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जानते हैं कि आखिर सुप्रीम कोर्ट उन news चैनलों और उसके news एंकर पर क्यों बरस पड़ा। 21 सितंबर बुध 2022 के दिन सुप्रीम कोर्ट ने Hate_Speech के मुद्दे पर tv चैनलों को ज़बरदस्त लताड़ लगाई। अदालत ने कहा कि चैनलों पर डिबेट बेलगाम हो गई है, नफ़रत पर मुबनी रिमार्क्स, कमेंट्स और तबसरों पर रोक लगाने की जिम्मेदारी एक एंकर की है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अदालत ने पूछा कि tv news से फैलने वाली नफ़रत पर मरकज़ की मोदी सरकार क्यों खामोश तमाशाई बनी बैठी है। जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस ऋषिकेश राय की बेंच ने कहा कि आजकल एंकर्स अपने मेहमानों को बोलने की इजाज़त नहीं देते, उन्हें म्यूट कर देते हैं और गैर मुहज़्ज़ब भी हो जाते हैं। ये सब फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर हो रहा है। दुख की बात है कि कोई उन्हें जवाबदेह नहीं बना रहा। सुप्रीम कोर्ट की इस बेंच ने पूछा, आखिर मुल्क किस जानिब जा रहा है? Hate_Speech मुल्क के ताने बाने में जहर घोल रहे हैं, इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती। सियासी पार्टियां आएंगी और जाएंगी, लेकिन मुल्क और प्रेस फ्रीडम का इदारा कायम रहेगा। हमें सच्ची आज़ादी होनी चाहिए और हुकूमत को अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करने के लिए आगे आना चाहिए। अदालत ने इस मामले में मरकज़ की मोदी सरकार से दो हफ्तों में जवाब भी मांगा है। बेंच ने पूछा है कि क्या वो Hate_Speech को कंट्रोल करने के लिए किसी कानून पर गौर कर रहा है। इससे पहले भी हमने नफ़रती मीडिया पर बैनुल अक़वामी सतह पर हुई तनकीद और हिंदुस्तानी मीडिया की इमेज ख़राब हुई थी, तब भी Jaanch Padtal का एपिसोड पेश किया था।
वक्त था कोरोना का और उस वक्त दारुल हुकूमत दिल्ली में तबलीगी जमात का बड़ा इज्तिमा हुआ था। अचानक हमारे pm साहब tv पर नमूदार हुए और लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया। ऐसे में उस तबलीगी जमात में आए कसीर तादाद में लोग तबलीगी जमात के मरकज़ में फंस गए और फिर ये नफ़रती मीडिया का जो खेल शुरू हुआ, उसने पूरे मुल्क में तबलीगी जमात के ज़रिए मुसलमानों के तईं लोगों में नफ़रत की हवा फैलाना शुरू कर दी थी। बेसर पैर की खबरें, इसी तरह इंतहाई घटिया अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए तबलीगी जमात और मरकज़ के बारे में news के टाइटल बनवाना शुरू कर दिए। तबलीगी जमात पर निशाना लगाते लगाते मौलाना साद के बारे में बेतुके बयान जारी किए गए। इन गोदी मीडिया के नफ़रत के सौदागरों यानी एंकर्स ने तो उन्हें मुल्क का गद्दार ही करार दिया था, लेकिन दुनिया जानती है कि कोरोना के दौर में आगे आकर जितना काम तबलीगी जमात के अरकान ने किया है उसकी मिसाल नहीं मिलती। कोरोना के शिकार मरीजों को खून देकर जिन्होंने बचाया वो तबलीगी जमात के ही अरकान थे। उन्होंने नहीं देखा कि कौन मुस्लिम है और कौन हिंदू। हालांकि उस वक्त कई माहिरीन ने यह माना है कि कोरोना की शुरुआत में उस वक्त के अमेरिकी सदर ट्रंप ने हिंदुस्तान का दौरा किया था और फिर उसको लेकर जो भीड़ जमा की गई वो भी कोरोना के फैलाव की जिम्मेदार बनी। बहरहाल अब जबकि ऐसे नफ़रत फैलाने वाले और समाज को हिंदू मुस्लिम में बांटकर एक सियासी पार्टी को फ़ायदा पहुंचाने का इल्ज़ाम झेलने वाले news चैनलों के एंकर्स पर सुप्रीम कोर्ट का गुस्सा फूटा है, तो भारत की बरसर इक़्तिदार जमात बीजेपी से अलग दो सियासी चेहरे ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम मीडिया की ताकत से नहीं जनता के भरोसे काम करेंगे। एक तरफ हैं दिल्ली के cm अरविंद केजरीवाल, तो दूसरी तरफ हैं कांग्रेस कायद राहुल गांधी। राहुल गांधी ने दावा किया कि भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत बिना गोदी मीडिया के कुछ नहीं। मीडिया चैनलों को दो बड़े बिजनेसमैनों का गुलाम करार देते हुए राहुल गांधी ने कहा था कि pm मोदी इन दो बिजनेसमैनों के लिए काम करते हैं और ये दो बिजनेसमैन pm मोदी के लिए।
यहाँ हमारे, यहाँ हमारे मीडिया के मित्र हैं, इनका काम जो जनता के मुद्दे हैं उनको उठाने का होता है, मगर ये भी अपना काम नहीं करते हैं। 24 घंटा ये कैसे करेंगे? ये मीडिया उन्हीं दो उद्योगपतियों का मीडिया है, पूरा का पूरा मीडिया उन्हीं दो उद्योगपतियों के हाथ में है, तो सच्चाई कैसे दिखेगी, सच्चाई कैसे सुनाई देगी? और जनता को, जनता को सब मालूम है। जनता घर में tv ऑन करती है और जनता जानती है कि tv किसका है और tv किसके लिए काम कर रहा है। tv दो उद्योगपतियों का है, अखबार दो उद्योगपतियों के हैं और ये दो उद्योगपति नरेंद्र मोदी जी के लिए 24 घंटा काम करते हैं और नरेंद्र मोदी जी इनके लिए 24 घंटा काम करते हैं।
राहुल गांधी का बयान के बड़े-बड़े मीडिया हाउसेस मोदी सरकार के लिए काम कर रहे हैं, इस दावे की सच्चाई को अरविंद केजरीवाल के इस बयान से भी मजबूती मिलती है जो उन्होंने गुजरात दौरे के दौरान दिया था। उन्होंने सीधे-सीधे बीजेपी के मीडिया एडवाइजर पर ही मीडिया चैनलों को धमकाने का इल्ज़ाम लगाया था।
आजकल ये मीडिया को भी खूब धमकियां दे रहे हैं। गुजरात में इन्होंने इतनी धमकी दी, इतनी धमकी दी, किसी भी आम आदमी पार्टी वाले को डिबेट में नहीं बुलाना। शाम को डिबेट होता है, डिबेट में चर्चा होती है कि मनीष सिसोदिया ने भ्रष्टाचार किया कि नहीं किया, और उसमें आम आदमी पार्टी वालों को नहीं बुलाते। कांग्रेस और बीजेपी वाले आपस में बैठ के चर्चा करते हैं। ये कैसे हो सकता है? ऐसे धमकियां दे रखी हैं वहां पे। गुजरात में किसी अखबार में हमारा कुछ नहीं छपता, और फिर भी गुजरात के अंदर बल्ले बल्ले हो रही है, चारों तरफ आम आदमी पार्टी की चर्चा हो रही है सोशल मीडिया से, सोशल मीडिया से। प्रधानमंत्री के दफ्तर में एक सज्जन काम करते हैं, मीडिया एडवाइजर हैं शायद, हिरेन जोशी जी मीडिया एडवाइजर हैं। हिरेन जोशी जी हैं, एक मीडिया एडवाइजर हैं प्रधानमंत्री के। मेरे को कई एडिटर्स दिखा रहे थे, बड़े-बड़े चैनलों के, हमारे देश के बड़े-बड़े चैनलों के मालिक, उनके एडिटर्स, उनको क्या गंदी गंदी गालियां लिख के भेजते हैं वो। केजरीवाल को दिखाया तो ये कर देंगे, केजरीवाल को दिखाया तो वो कर देंगे, आम आदमी पार्टी को दिखाने की जरूरत नहीं है, आप अपने चैनल का दुरुपयोग कर दो, कर रहे हो, हम तुम्हारा ये कर देंगे, वो कर देंगे, फलाना कर, क्या धमकियां दे रहे हैं वो। ऐसे देश चलाएंगे, ऐसे धमकियां देंगे, फिर फोन कर करके धमकियां देते हैं। मैं आज यहां से हिरेन जोशी जी को एक ही चीज कहना चाहता हूं, अगर किसी ने आपके स्क्रीनशॉट जो जो आप इनको मैसेज भेज रहे हो इन्होंने सोशल मीडिया में डाल दिए, आप भी और प्रधानमंत्री जी शक्ल दिखाने लायक नहीं बचोगे इस देश के अंदर। और ये जो आप धमकियां देते हो ना, कईयों ने रिकॉर्डिंग करके रख रखी है आपकी, अगर किसी दिन किसी ने आपकी रिकॉर्डिंग सोशल मीडिया में डाल दी, शक्ल दिखाने लायक नहीं बचोगे। बंद करो ये गंदगी, बंद करो इस तरह से मीडिया को धमकाना। और अब केवल मीडिया के भरोसे नहीं रहा, देश ने सोशल मीडिया के ऊपर, जनता अब सोशल मीडिया के ऊपर आ गई है।
अरविंद केजरीवाल हों या राहुल गांधी, बड़े बिजनेसमैनों के दबाव में काम करने वाले या उन बिजनेसमैनों के खरीदे गए मीडिया हाउस के बारे में ये दावे तो करते हैं कि उन्हीं की बदौलत मरकज़ की मोदी सरकार चल रही है, वरना उनके बगैर वो इख्तिदार में नहीं रहते।
ज़मीनी हालात का अगर मुआयना किया जाए तो उनके दावों में बड़ी सच्चाई भी है। आज जो कुछ लोग आंख बंद किए बीजेपी पर इतना भरोसा करते हैं और सबसे ईमानदार पार्टी का दर्जा देने की बात कहते हैं, तो उन्हें ये कोई नहीं बताएगा कि बीजेपी के दौर में कितने घोटाले हुए, कितने बीजेपी लीडरों पर रेप केस, ख़वातीन के साथ ज़्यादती के केस चल रहे हैं, कौन कौन से बीजेपी लीडर्स हैं जिन्होंने मुल्क को ही बेच डाला, यानी दहशतगर्दों से हाथ मिला लिया। उन्हें इसलिए पता नहीं चलेगा क्योंकि मीडिया इस बारे में दिखाएगा ही नहीं। इसीलिए राहुल गांधी ने कहा है कि अगर मीडिया ना होती तो आज मोदी सरकार ना होती। Jaanch Padtal के पिछले कई एपिसोड्स की तरह आज भी आपसे यही गुजारिश है कि जहां भी आपको लगे कि समाज में नफ़रत बांटने का काम हो रहा है, वो रोकें या उस जगह से चले जाएं। इसी तरह अगर आपको लगता है कि फ़लाँ फ़लाँ चैनल हिंदू मुसलमानों में नफ़रत फैला रहा है, उनमें दूरियां बढ़ा रहा है, तो उसका बाइकाट कर दें। मतलब सिर्फ न्यूज़ चैनल्स तक ही महदूद ना रहें, जहाँ कहीं भी हो, जिस भी महफिल में हो, जो भी जगह हो, अगर आप देखते हैं कि यहाँ नफ़रती बयानबाजियाँ हो रही हैं तो या तो उसे रोकने की कोशिश करें या फिर इसका मुकम्मल बाइकाट करें, क्योंकि जब तक अवामी जगह या tv स्टूडियो में इन नफ़रत के सौदागर एंकर्स के ज़रिए डिबेट जैसी अदालतें कायम होती रहेंगी और इन्हीं डिबेट के ज़रिए इंसाफ होता रहेगा, तब तक हमारे मुल्क के लोग एक दूसरे से ही डरते रहेंगे और आपस में लड़ते रहेंगे। शायद ये शेर किसी शायर ने इन्हीं नफ़रत के सौदागरों के लिए कुछ यूं लिखा है कि मोहब्बत के हर जज्बे से वो इनकार करता है, वो खुद नफरत है और नफरत का कारोबार करता है। उसे अगर मौत प्यारी है तो मर क्यों नहीं जाता, वो सारे शहर को जीने से बेजार क्यों करता है। आज इतना ही, देखते रहिए BBN CHANNEL।